ये दो तरीकों से आपका ब्रेकअप कभी नहीं होगा। 99% आपका रिश्ता गहरा और मजबूत रहेगा। Hello friends, love tips YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहला है सच्चा संवाद और समझौता। देखिए, इसमें भी मैं कुछ छोटी छोटी टिप्स आपको बीच में देने वाला हूँ, तो सिर्फ टाइटल सुनकर वीडियो को आप बंद मत कीजिएगा, पूरा सुनिएगा, आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। देखिए, सच्चा संवाद क्या होता है? सच्चा संवाद मतलब ऐसा नहीं कि हर रोज़ तय किया कि दो घंटा बात करनी है तो करते ही रहनी है, नहीं। सच्चा संवाद मतलब आप समझ चुके हैं सामने वाले को अब ज़रूरत है, आप समझ चुके हैं उनको इमोशंस अंदर से जो नेगेटिव है वो निकालना है। तुरंत आप उनके पास पहुंच जाते हैं, सवाल पूछते हैं या कुछ भी उनको बोलने देते हैं, बोलने देते हैं, सब कुछ उनके अंदर से खाली होने देते हैं, वो रिलैक्स फील करने लगते हैं, उनके अंदर एक शांति बहने लगती है। ये शांति, ये रिलैक्सेशन आप दे पाते हैं, तो ये सच्चा संवाद। सच्चा संवाद ज़्यादातर सुनने की आदत रखता है, एक्टिव लिसनिंग जिसे कहते हैं वो रखता है। यहाँ पे आप सच्चे संवाद में एक और चीज़ ऐड कीजिए, गैप गैप फार्मूला। देखिए, गैप गैप फार्मूला क्या है कि आपने आज दो घंटा बात की, हर रोज़ आप कर रहे हैं, तो एक दिन कम बात या बात ही मत कीजिए। कोई भी, ऐसा मैं नहीं कहता कि मना कर दीजिए बात नहीं करने, नहीं, कोई भी काम का बहाना देकर कुछ भी करके आप बात मत कीजिए। देखिए, इससे क्या होगा, इससे एक तलब बढ़ेगी, दो दिन की बातें होगी, उनको कहनी होगी, तो फिर अगले दिन जब बात करेंगे तब बातें उतनी अच्छे से, उतनी गहरी और उतनी अच्छे से होगी कि आप लग, आपको लगेगा कि नहीं, अच्छे से संवाद हुआ, बहुत ही अच्छा लगा, आपको भी सुकून मिलेगा। तो ये सच्चा संवाद। अब समझौते की बात है तो समझौता ऐसा नहीं है कि हर चीज़ पे आप सेक्रीफाइस करें। समझौता मतलब कि कोई भी दिक्कत आती है तो उसका मिलकर समाधान निकाले, उस तरह का समझौता, ताकि मिलकर आप काम करें। आप दोनों को चिंता है कि इस रिश्ते को बनाए रखना है अच्छे से, ये समझौता, ये सच्चा संवाद। अब दूसरा है साझेदारी और समर्थन। संबंधों को मजबूत बनाने के लिए ये चीज़ें चाहिए ही चाहिए। साझेदारी किस चीज़ पे? आप दोनों की भावनाओं के बीच साझेदारी, आप दोनों के इमोशंस एक साथ मिलके चलते हैं, ये साझेदारी। अब समर्थन किस तरह से आप देंगे? एक दूसरे के गोल्स, एक दूसरे के परिवार को लेकर, एक दूसरे की कंडीशंस को लेकर, माइंडसेट को लेकर आप एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, फ्रीडम देते हैं। वही सच्चा प्यार है, वही चीज़ कभी ब्रेकअप नहीं होने देगी। लेकिन अगर आप एक दूसरे को अपने हिसाब से ढालने की कोशिश करेंगे, एक दूसरे पे अपनी कंडीशंस थोपने की कोशिश करेंगे, आज नहीं तो कल इंसान उबने वाला है, आज नहीं तो कल वो कोई भी बहाना करके कुछ भी लड़ झगड़ के आपके साथ नहीं रहेगा और भाग जाएगा, फिर आप पछताएंगे।
तो कभी भी ये चीज़ें आपको लगता है कि समस्याएं होती है, लड़ना झगड़ना होता है, तो इस तरह से अपने love वाले लाइफ को डिज़ाइन करिए जिसमें सच्चा संवाद हो, समझौता हो, लेकिन कैसा समझौता, सेक्रीफाइस नहीं, समाधान ढूंढने वाला समझौता, साझेदारी हो, एक दूसरे को समर्थन हो, एक दूसरे को एक्सेप्ट करने की ताकत हो, वो जैसा, तब जाके ब्रेकअप नहीं होता। तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप ये सब कुछ अपने रिश्ते में करते हैं या नहीं। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, फ्रेंड, वीडियो को देख रहे हैं सारे जी ए बी एफ राजा मशहूर लैला, जो भी वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कोई भी सवाल या सुझाव हो बेझिझक कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिए। थैंक यू दोस्तों। नो बेटर लिव बेटर।